Hello guys, good morning. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। Welcome to my YouTube channel Riya family vlogs. अभी सुबह के पौने दस या दस बजे का टाइम है। मैं बना रही हूँ पीयूष लकी के लिए टिफ़िन के लिए नाश्ता, टिफ़िन के लिए खाने के लिए दोनों के लिए बना रही हूँ। रात में मैंने आपको बताया था, मैंने बैंगन का सब्ज़ी बनाया कि दोनों का नौटंकी चल रहा था कि नहीं खाएंगे नहीं खाएंगे। मैं आपको बोल भी रही थी अगर नहीं खाएंगे तो मैं उनके लिए कुछ अच्छा नहीं बनाऊँगी, तो मैंने यही बात दोनों को बोल दिया, अगर आज ये सब्ज़ी नहीं खाएगा तो मैं कभी आपके दोनों के लिए कुछ अच्छा मतलब कि नाश्ता नहीं बना, खाना बना के नहीं दूंगी, अपना पसंद का कभी नहीं बना के दूंगी। तो दोनों ने फिर ज़्यादा नहीं, एक एक रोटी दोनों ने खा लिया रात में। तो इसीलिए मैंने रात में बोल दिया था कि ठीक है सुबह नाश्ता में कुछ अच्छा मिल जाएगा। मेरे पीयूष लकी को कुछ ज़्यादा नहीं चाहिए, अब नमकीन सेवई है, दोनों अच्छे से खुश होकर खा लेते हैं। तो मैं सोच रही हूँ वही बना दूँगी, उससे मेरा दो काम हो जाता है। जब भी मैं बनाती हूँ तो दो काम एक साथ करती हूँ। आलू का सब्जी जैसे सूखा बनाते हैं, ज़्यादा प्याज डाल देती हूँ मैं इसमें, तो वही मैंने छोंक दिया। आलू का सब्जी जब बन गया मेरा सूखा सब्जी मैंने निकाल लिया, क्योंकि ये चावल दाल के साथ भी चल जाएगा। थोड़ा सा सब्जी रखा, उसी में मैंने यही सेवई को डाल दिया है, हल्का मतलब इसमें मैगी मसाला डाला है। इससे क्या कि मैगी का सा इसमें टेस्ट आएगा, इसीलिए अच्छा भी लगेगा, पसंद भी आएगा बच्चों को। आ, इसी के साथ तेल हल्का सा इसमें बचा हुआ था, इसी में मैंने इसको सेवई को भून ली, मतलब भून लिया है। इसके बाद इसमें मैं पानी डाल लूँगी। भूनने के बाद हल्का सा भून लिया क्योंकि मसाला के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए, तब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। पानी मतलब कि ज़्यादा नहीं डालूँगी, मतलब कि सेवई को तो पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, दो मिनट से मतलब कि ढक्कन लगा के रखूँगी। बंद करने के बाद ये मतलब गाढ़ा गाढ़ा हो जाएगा। टिफ़िन में सूखा सूखा ही मुझे डालना है, तरी वाला नहीं, पानी वाला नहीं, तो इसीलिए मैंने ढक्कन लगा दिया है। और जितना देर में मेरा ये तैयार हो गया है, अभी मैं टिफ़िन में पैक कर दूँगी, दोनों को खाने के लिए दे दूँगी, क्योंकि मुझे लेट भी हो रहा है। यही दस बज रहा है, तो दोनों को खाने में भी दस पंद्रह मिनट लगेगा, और गर्म भी है तो बाहर ले जाकर रखूँगी, तब ठंडा होगा तब खाएंगे दोनों। तो दोनों का उनका तैयारी हो चुका है, वो दोनों अपना स्कूल के लिए रेडी है पूरा, कुछ नहीं करना, केवल मेरा ही काम बाकी है। आज मुझे थोड़ा सा लेट हो गया है, क्योंकि अच्छा नाश्ता बनना रहता है तो फिर उस लड़की को भूख भी बहुत जल्दी लगता है। अगर वही नाश्ता मतलब कि रोटी सब्जी रहता तो नहीं खाता है। मीठा भी मैंने दे दिया है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा गर्म है तो ज़्यादा ये लगेगा मिर्ची, तो इसलिए मैंने मीठा साथ में दे दिया है दोनों। हालांकि मेरे यहाँ आदत भी है, जब भी खाना खाते हैं तो मीठा साथ में खाने का आदत, सबका आदत है ये, बच्चों का ही नहीं सबको, मतलब कि यही पीयूष के पापा का भी यही आदत है, मेरा भी यही आदत है। जब भी मतलब रात में या फिर दिन में खाना खाते हैं तो मीठा खाने का आदत है। आप सब बोलेंगे आपके यहाँ मिठाई का दुकान है इसीलिए खाते हैं, पर हमेशा से आदत हो गया है, बस यही मिठाई का दुकान हो या ना हो आदत हो गया है। हाँ ये है, रात में आजकल आम का जूस लेते हैं खाना खाते उसी समय, मतलब कि बहुत ऐसे सुनते हैं कि आम का जूस खाना के साथ कौन खा मतलब पीता है, तो मेरे यहाँ सबको पीते हैं, अच्छा लगता है, क्योंकि बचपन से मैंने पिया है, मुझे पसंद है, इसलिए बच्चे भी पी लेते हैं, उनका भी आदत बन गया है। यहाँ मैंने दोनों का टिफ़िन भी पैक कर दिया है। आप उस लकी टिफ़िन में कुछ ज़्यादा कभी नहीं लेके जाते, आप सब देखते भी, एक रोटी बहुत हो जाता है, हल्का हल्का सेवई मैंने दोनों को दे दिया है, तो दोनों ले जाएंगे। मीठा इसमें डाला नहीं है क्योंकि रस निकलता है तो दोनों लेके नहीं जाते हैं। अब दोनों ये खा लेंगे अपना, मैं इनका बैग पैक कर दूँगी। वैसे तो पीयूष लकी आपके सामने मैं हमेशा करते हैं, पर अभी ये खा रहे हैं, स्कूल का टाइम हो गया, इसलिए मैं कर देती हूँ।
स्कूल का पानी का बोतल है जो फ्रिज में रखा हुआ नहीं है, क्या कि वो छोटा बोतल है, तो बोलते मम्मी वो छोटा रह जाता है, तो वो दोनों लेके नहीं जाता है। तो ये ठंडा वाला जो बोतल आता है वही है, तो वही दोनों लेके जाएंगे। हालांकि ये भी पीते नहीं हैं, पर ये है मन है कि नहीं मम्मी बड़ा वाला पीना है, नहीं तो छोटा वाला जो स्कूल का बोतल है इनका वो छोटा है, तो वो लेके नहीं जाते हैं। हालांकि उसमें ठंडा पानी रहता है, वो अच्छा बोतल है, अंदर से खूब देर तक ठंडा रहता है। इसमें तो ज़्यादा देर नहीं रहेगा, आधा एक घंटा में वापस गर्म हो जाएगा। अब बाहर में तो धूप रहता ही है, शाम में मौसम अच्छा हो जाता है और दिन में धूप हो जाता है, गर्मी रहता है। अब पीयूष लकी अपना नाश्ता करेंगे, उतना देर में अपना थोड़ा सा और कोई काम जो बाकी रहता है वो कर दूँगी। जितना हो पाता उतना मैं करने का कोशिश करती हूँ, क्या कि अभी कपड़ा सुखाने का ये काम मेरा बाकी रह जाता है, वो कभी कभार ऐसा होता है जो पहले कर देती हूँ, नहीं तो ज़्यादातर बाद में करना होता है। तो यहाँ पीयूष लकी पूरे तैयार है, मेरा इंतज़ार कर रहे हैं कि मैं अपना काम में लग जाती हूँ तो दो मिनट दो मिनट करते रहती हूँ। इनका दोनों का आदत है कि जब तक मैं बाहर नहीं निकलूँ तब तक मतलब यहीं बैठे रहेंगे, जब मैं साथ निकलूँगी तभी बाहर निकलेंगे। इसके पापा तो मतलब तैयार रहते हैं, वो भी अब बाहर में आवाज़ दे रहे हैं। आज टाइम भी हो गया है, साढ़े दस बजे, सवा दस बज रहा है, सॉरी साढ़े दस नहीं, तो आज दोनों का टाइम भी हो गया है। अब मैं हमेशा का मेरा क्या आदत है कि जब तक पीयूष लकी है मतलब कि मैं नहीं आती हूँ, कभी कभार ऐसा होता है मैं अंदर रहती हूँ चले जाते हैं तो मेरा अच्छा नहीं लगता है। जब मैं अपने से दोनों को भेजती हूँ, बाय बाय करती हूँ, तब मुझे संतुष्टि मिलता है, अच्छा लगता है। मेरे ख्याल से ये सबके साथ होता होगा। अब बच्चा से मेरा ये आदत है, कभी कभार ऐसा दिन हो जाता था कि मैं बाहर नहीं आ पाती हूँ, अंदर काम में बिजी हो जाती हूँ, ये चले जाते हैं तो मेरा मन फिर बेचैन हो जाता है कि आज बच्चे को मैं बाय करने के लिए बाहर नहीं आई। जब कर देती हूँ तो मतलब कि अच्छा लगता है। इनका भी दोनों का आदत है, जब तक मैं नहीं आऊँगी तब तक ये जाएंगे नहीं, वहीं खड़े रहेंगे। पापा कितना बोलते रहे, आ रही मम्मी आ रही मम्मी करते रहते हैं। आप सबको बाय बोल रहे हैं, मुझे भी बाय बोल रहे हैं, क्या कि अब मुझे बैठना है आधा घंटा तक दुकान में, उसके बाद घर जाके मैं काम में लगूंगी। आधा घंटा लग भी जाता है फिर पापा वापस आते हैं वहाँ तक, क्योंकि बाज़ार का भी सामान ले आते हैं। इसके बाद मैं कर रही हूँ अपना एक ज़रूरी काम, क्या कि मेरे यहाँ ये कच्चा आम आया है सुबह, तो उसी का मैं अचार बनाऊंगी, तो उसी को काटने के लिए बैठूंगी। साथ में मेरा ये भी काम हो रहा है खाने पीने का भी, हालांकि कपड़ा धोने का ये काम मेरा हो चुका है। ज़्यादा जल्दी भी नहीं बोलूँगी, क्योंकि मुझे दुकान से आए हुए हो गया आधा पौन घंटा, तो मैं फिर अपना इस काम में लगी हूँ। अब आराम से बैठ के करती रहूँगी, क्या कि किचन का तो ये बीच बीच में उठ के अपना एक दो बार संभाल लूँगी। उसके बाद सब मतलब कि देख रही हूँ सब जगह लाइट चालू बंद ये सब करना होता ना, बैठते हैं तो इस देर से। अब क्या कि मुझे यहाँ बैठूँगी तो टाइम लगेगा। छोटा छोटा ये पाँच छः केरी होगा इसमें कच्चा आम, क्या कि मेरे यहाँ मैंने आपको बताया था आंधी आया था, उसी से रात में गिरा होगा, तो ये मैं ख़रीद के नहीं आया है, ये भी उसके पापा के फ्रेंड है उन्होंने दिया है। तो मैं सोच रही थी चाकू से कट जाएगा, पर मतलब इतना मेहनत के बाद मैंने दो आम को तो काटा है, बहुत मुश्किल से कट रहा था, क्योंकि इसमें से ये ज़्यादा बड़ा हो गया, इसके अंदर का बीज जो होता है टाइट हो गया है, बहुत मुश्किल से कटा है। और उसके बाद मैंने दो तो मुश्किल जैसे तैसे करके काट लिया। फिर मैं उसके पापा देख के गए तो बोले इससे नहीं होगा, जो ये केरी काटने वाला है मेरे यहाँ रखा हुआ है, उसी से काटना होगा, तो उससे मुझे काटना नहीं आता, इसलिए मैं इसी से बैठी हूँ। तो फिर उसके पापा बोले नहीं तुम छोड़ दो, मैं देखता हूँ, मैं काट के दूँगा। तो ये दो तो मैंने काट लिया, उसके बाद फिर उसके पापा ने काट के दिए हैं, कम से कम सात आठ केरी होगा। अब मैं इसका तुरंत अचार बनाऊंगी, जैसे अभी काट रही हूँ तो शाम तक इसका अचार मैं बना दूँगी। हालांकि तुरंत बनाऊंगी तो तुरंत भी हो जाएगा, पर अभी मैं खाने पीने का ये काम करूँगी तो इसका मैं अचार शाम में बना लूँगी। अभी काट के केवल रख दूँगी, ज़्यादा देर तो नहीं, धूप में भी थोड़ी देर के लिए रख दूँगी, ज़रूरी तो नहीं है पर टाइम है इसलिए मैं रख दूँगी। यहाँ देखिए पीयूष के पापा ने काट के दिया है, मुझसे तो हो ही नहीं रहा था। आ, एक किलो लगभग होगा इसमें, छोटा छोटा था, ज़्यादा बड़ा भी नहीं था, पर टाइट खूब हो गया है। अब ज़्यादा जो अचार डालूँगी वो भी मुझे डालना, पहले मैं तुरंत के लिए डाल रही हूँ। इसमें हल्दी नमक मैंने डाल दिया है। नाप से मैं काम करती हूँ, मतलब कि अंदाज से सॉरी काम करती हूँ, नापती नहीं हूँ, अंदाज से हो जाता है। तो नमक हल्दी दोनों को डाल दिया है, मिक्स कर दूँगी इसमें। हल्दी इसमें हल्का कम लग रहा है तो थोड़ा सा वो डालूँगी, क्योंकि हल्दी का कलर अच्छा लगता है। फिर इसमें मसाले मैं सामने मिक्स कर दूँगी। अभी तो धूप में रख के आ जाऊँगी, क्योंकि धूप बाहर में बहुत तेज़ है। आप सबको भी लेके चलती हूँ, आप सबको भी दिखा दूँगी। इसमें से मैंने बीज को अलग कर दिया, पर कोई कोई इसमें रह भी गया है, वो अभी दिखाई दिया तो मैंने निकाल दिया है, हालांकि साफ पूरा कर दिया है। नमक डालने के बाद ये पानी छोड़ता है, हल्दी नमक मैंने डाला है तो ये पानी छोड़ना, ये धूप में रखूँगी तो और जल्दी छोड़ देगा। हालांकि ये बन जाएगा, वो शाम में आपके साथ रेसिपी शेयर करूँगी कि कैसे कैसे मैंने बनाया है। अभी धूप में रख के छोड़ दूँगी, कम से कम दो तीन घंटा धूप में रहेगा तो ये पानी पूरा छोड़ देगा।
अभी डेढ़ बज रहा है, सब काम कंप्लीट करके मैं अभी आके बैठी हूँ। मतलब कि मैंने अचार का सोचा नहीं था, सुबह से तो सोच के रखा ही नहीं था कि मुझे डालना है। अचानक से आ गया कच्चा आम, लकी भी उसके पापा के फ्रेंड है, उन्होंने ला के दिया, क्या कि कल आंधी आया था, मैंने आपको बताया है, उसी आंधी में कच्चा आम खूब गिरा है। कल बाज़ार में भी खूब सारा आया होगा, तो मैंने थोड़ा सा इसलिए मंगवाया कि मैं तुरंत मतलब कि हल्दी नमक लगा के मैंने रखा है, शाम में इसका मैं अचार डाल दूँगी, तुरंत खाने के लिए तुरंत तैयार हो जाएगा। और कैसे डालूँगी वो तो आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी, इसके लिए बड़ा हो या वीडियो छोटा हो, मतलब कि पिछले बार भी मैंने डाला है। इसको बनाने से तुरंत मतलब खाने के लिए तैयार हो जाता है। मेरे बच्चों को बहुत शौकीन चढ़ा हुआ, पुराना वाला मैंने दीदी को दे दिया है। हालांकि मैं कल मैं सोच रही थी कि अचार रखा हुआ, पर उससे पहले मैंने दे दिया था, तीन चार दिन पहले दीदी को दे दिया था। खट्टा मीठा थोड़ा थोड़ा था, वो मैंने दीदी को दे दिया। अभी नया डलेगा तो पहले ये डाल लेती हूँ, मतलब कि इसका पता चल जाएगा कैसा आम आ रहा है कैसा नहीं। उसके बाद मतलब कि ज़्यादा स्टोर करने के लिए, साल भर के रखने के लिए बाद में बनाऊँगी, क्या कि वो सूखा डलता है, ये ज़्यादा सुखा के नहीं डालूँगी, इसको तुरंत डाल लूँगी, तुरंत खाने के लिए तैयार भी हो जाएगा। आज मेरा काम भी बहुत ज़्यादा हो गया था, मतलब कि आम के अचार का तो सोचा नहीं था, मेरे से कट ही नहीं रहा था। दो की तीन आम मैंने काटे हैं छोटे छोटे, उसके बाद भी उसके पापा ने काट के दिए हैं। हालांकि उतना अच्छे से नहीं काट पाए हैं, क्योंकि जो जब भी लेके आते तो बाज़ार से कटा हुआ लेके आते, घर में काटते नहीं हैं। मैंने सोचा इतना के लिए कौन जाएगा बाज़ार में, इसलिए घर में काट लेंगे, पर बहुत मुश्किल हो गया था। इसको भी काटने में कम से कम पंद्रह बीस मिनट मेरा बर्बाद हो गया, मेरे हाथ से हो ही नहीं रहा था। हालांकि बाद में मैंने चाकू से नहीं, जो काटने वाला होता है, क्या बोलते हैं उसको, बैठी बोलते हैं क्या, वही मेरे यहाँ रखा हुआ है, हसुआ बोलते हैं कि बैठी, उसी से मैंने काटा है, उससे ठीक हो भी गया था, उससे भी ठीक कटा है। फिर उसके पापा ने काटा, क्या कि मुझे आइडिया नहीं, मैंने कभी काटा नहीं है, इसीलिए ठीक है, ज़्यादा बात नहीं करूँगी, थोड़ी देर में आराम कर लेती हूँ। उसके बाद शाम में आपके साथ अचार की रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी।
तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं शाम में सीधा आपसे।
इसके बाद अभी शाम के साढ़े छः बज रहे हैं। अब मैं अचार के लिए मसाला तैयार कर रही हूँ। मैं जो डालती हूँ वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हालांकि इतना लगेगा नहीं, मैं ज़्यादा करके कर रही हूँ। ये सौंफ मैंने डाल दिया है। फ्राई पैन में इसको मैं हल्का सा भून लूँगी, क्योंकि भूनने के बाद मसाला अचार में डालो तो अच्छा लगता है, इसका सुगंध भी बहुत अच्छा आता है। अब जब मसाला भून रही हूँ तब भी सुगंध इसका अच्छा आ रहा है। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, पाँच मिनट तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, मतलब कि ज़्यादा तेज़ आँच को नहीं किया। यहाँ देखिए कलर इसका चेंज हो गया है। थोड़ी देर के लिए और चला दूँगी, उसके बाद बंद कर, इसको ठंडा करने के लिए छोड़ दूँगी, क्योंकि इसको पीसना है। तो गर्म को तो पीसूँगी नहीं, ठंडा करके मतलब कि आधा घंटा लगेगा, ठंडा करने के लिए छोड़ दूँगी। इसके बाद और तैयारी कर लूँगी जो भी लगेगा इसमें। सौंफ के साथ मेथी दाना भी मैंने डाल दिया, जो मैंने आपको दिखा दिया है। ये आधा घंटा बाद ही मैं आपके साथ से मिल रही हूँ। तेल डाल दिया मैंने कढ़ाई में, क्या कि तुरंत बनाऊँ तो ऐसे ही बनाते हैं। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ हींग, हींग का और तेज़पत्ता, यही दोनों डाल दिया। इसका सुगंध बहुत मतलब अच्छा सुगंध बाहर तक आ रहा है। पीयूष लक्की मतलब कि देखने आए हैं कि मम्मी बना क्या रही है। अब बच्चा भी मेरे साथ भी ये होता था, बहुत अच्छा लगता था। इसका कलर चेंज हो गया तेज़पत्ता का, हींग का भी, मतलब कि कच्चा हींग रहो तो कड़वा कड़वा रहता है, पक जाए तो वो उसका सुगंध अच्छा हो जाता है। आम ने भी मेरा कच्चा आम जो मैंने काट के रखा है उसने भी पानी छोड़ दिया है। तो उसका पानी को हल्का सा मुझे ख़त्म करना है, ज़्यादा तो नहीं है, हल्का सा पानी है, दो चम्मच होगा लगभग मेरे ख्याल से, बड़ा वाला दो चम्मच, छोटा वाला नहीं बोल रही हूँ। इसको दो मिनट के लिए ऐसे ही मतलब कि मिक्स कर लूँगी तो पानी इसका ख़त्म हो जाएगा। तेल इसमें डला हुआ वही तेल तेल हो जाएगा। दो मिनट तक इसको चलाऊँगी तो अच्छे से हो भी जाएगा। हाँ, ये वाला अचार है जो ज़्यादा दिन तक नहीं टिकता है, महीना दो महीना के लिए ठीक है। आज जैसे धूप में इसको सुखा के जो बनाते हैं वो मतलब कि साल दो साल पाँच साल चल जाता है। मेरा वाला तो ऐसे ही होता है। ये तुरंत के लिए ठीक है, क्या कि इसको जब बनाएंगे उसके तुरंत बाद खा सकते हैं, क्या कि ये तैयार हो जाएगा। अभी भी ये पक चुका है, अभी तेल मतलब पानी इसका ख़त्म हो चुका है, केवल तेल दिखाई दे रहा है। आँच को भी मैंने बंद कर दिया है। अब इसमें मैं सूखे मसाले डाल रही हूँ। सूखे मसाले में ज़्यादा नहीं डालती हूँ, लाल मिर्च पाउडर मैंने डाल दिया है, जो सौंफ और मेथी जो मैंने पीसा है, गरगरा पीस के रखा है, उसी को मैंने डाल दिया। उसके बाद काला जीरा बोलते हैं इसको, मंगरेला भी बोलते हैं, काला जीरा बोलते हैं हम लोग, वही डाल के मैं मिक्स कर रही हूँ। अब मसाला मैंने ज़्यादा डाला है, हालांकि इसमें मसाला कम लगता है, पर मसाला का ये अचार का मसाला हर चीज़ में काम आता है। बहुत चीज़ें पराठा बनाते हैं सत्तू का, उसमें सबसे ज़्यादा काम आता है। बहुत चीज़ में अचार का मसाला काम आता है, इसलिए मैं मसाला ज़्यादा डाल के बनाया है मैंने, क्या कि अभी मेरे यहाँ अचार ख़त्म है। लाल मिर्च पाउडर कम लग रहा था तो मैंने ऊपर से और डाल दिया है। अभी ये तुरंत ही खाने के लिए तैयार हो जाएगा। अभी थोड़ी देर के लिए इसको ठंडा करने के लिए रखूँगी मैं, कम से कम आधा एक घंटा के लिए, फिर इसको डब्बा में पैक करके रख दूँगी। मतलब कि बंद कर दिया है, ठंडा होने में इसको टाइम लगेगा। और सूखा सूखा अचार बनाना, इसमें तेल दिखाई दे रहा है, ज़्यादा तेल दिखाई देने भी अच्छा नहीं लगता है। मुझे तो फिर बच्चों के टिफ़िन के लिए चाहिए ज़्यादा, तो इसलिए मैंने सूखा सूखा बनाया भी है। बहुत अच्छा होता है, तेल वाला भी होता है, पर मैं सूखा सूखा अच्छा लगता है, बच्चे टिफ़िन में ले जाएंगे। अभी मेरा डिब्बा में करके इसको रख दूँ, ठंडा हो गया एक घंटा बाद मैं इसको डिब्बा में कर रही हूँ। ये खाने के लिए तुरंत तैयार हो जाएगा, क्या कि अभी खाना खाऊंगी तब मैं इसको खाऊंगी साथ में। इसके लिए अलग से अपने आप निकल गया, निकालने का ज़रूरी नहीं है मुझे। दो डिब्बा में करूँगी, एक को मतलब बाहर टेबल पे रख दूँगी खाने वाले पे, एक को अंदर रख के रखूँगी। हालांकि महीना दो महीना ये चल जाता है, उसके बाद सूखा अचार बनाएंगे। इसको सूखा अचार बोलते नहीं है, क्योंकि ये तुरंत बना, इसलिए जल्दी ख़राब होने का भी रहता है।
पर मेरे यहाँ ये ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, ये महीना बीस दिन ही चलेगा, क्या कि जब ताज़ा अचार बनता तो सब कोई खाते भी हैं। फिर मेरे यहाँ बच्चों को रहता है टिफ़िन में लेके जाने का, घर में भी खा लेते, कोई सब्ज़ी अच्छा नहीं लगता तो इसी को खा लेते हैं। पर मतलब लक्की बोल भी रहा था मम्मी अचार होता तो मैं टिफ़िन में ले जाता। इस वीडियो का भी मैं ये एंड करूँगी। अगर आपको वीडियो ज़रा सा पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कल मिलेंगे अच्छी सी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, good night, take care.